क्या आपने भी पाँच सौ रुपये दे के अपने भाई को और देवर को पहनाई है साड़ी? आज मैंने यही किया, क्योंकि मुझे ये भी चैलेंज दिया था कि आप अपने भाइयों को साड़ी पहनाओ, क्योंकि आप खुद इतनी साड़ियाँ पहनती हो, अपने भाइयों को क्यों नहीं पहनाती हो। तो मैंने किया ये चैलेंज एक्सेप्ट और पहना दी अपने देवर और अपने भाई को साड़ी। पहले तो ये लोग बहुत चीखे और चिल्लाए कि हम नहीं पहनेंगे साड़ी, लेकिन मैंने इनकी एक नहीं सुनी। इनके जेब में रख दिए पाँच सौ पाँच सौ रुपये और दोनों को पहना दी साड़ी। मेरे भाई ने तो खुशी खुशी पहन ली थी, लेकिन ये जो मेरा देवर है ये बहुत ही पागल है, ये पहनने के लिए रेडी ही नहीं हो रहा था। लेकिन मैंने समहाउ उसको मैनेज किया और उसको पहनाया और बोला कि तू बहुत अच्छा लग रहा है। ब्लाउज़ आप सोच रहे हो कि ओपन क्यों है, तो मैं बता दूँ इसको ब्लाउज़ फिट नहीं हो रहा था क्योंकि ये पहले से थोड़ा हेल्दी हो गया है। बाकी मेरा भाई देखो कितना ज़्यादा क्यूट लग रहा है, सच में लड़की लग रहा है पीछे से। मगर इन दोनों को मैंने अलग अलग कलर की साड़ी पहनाई। मेरा भाई तो डांस भी करने लगा था क्योंकि उसको लग रहा था उसको पाँच सौ रुपये और मिलेंगे, लेकिन उसको रियलिटी नहीं पता थी कि उसकी जेब से पाँच सौ रुपये भी ले लिए जाएंगे। वैसे ये साड़ी इतनी कड़क थी, पहनाना बहुत ज़्यादा मुश्किल था। ये कॉटन नहीं थी, पता नहीं कौन सा वाला कपड़ा था, और जो भी देख रहा था हंसते हंसते पागल हो गया था क्योंकि इन्होंने पेटीकोट नहीं पहना था, सीधा साड़ी पहन ली थी अपनी पैंट के ऊपर से ही। मैंने साड़ी को पिनअप भी कर दिया था क्योंकि कहीं साड़ी गिर ना जाए। अब बारी थी इनके घूंघट की, तो भाई ने तो ऐसे ही घूंघट डाल दिया था, लेकिन मैंने बोला भाई दुपट्टा लेकर आओ, इनको घूंघट पहनाया जाए तभी तो वो फील आए। ये देखो मेरी चुन्नी थी रेड कलर की, मैंने उसी का घूंघट बना दिया इनका, क्योंकि साड़ी पड़ रही थी थोड़ी छोटी। फिर आया दूसरी भाई का नंबर, उसकी साड़ी पहले मैंने अच्छे से ठीक करी क्योंकि उसको भी घूंघट पहनाना था। वैसे इसने तो बड़ी खुशी खुशी की साड़ी पहनी थी जैसे कि मैं बता रही हूँ। अब बारी आई रिएक्शंस की, तो जितने भी घर में लोग थे मैंने सबको बाहर बुलाया और बोला कि देखो हमारे घर में दो लेडीज़ आई हैं हम सबसे मिलने के लिए। लेकिन हमारे फूटे करम सब पहचान गए कि ये दो लेडीज़ कौन थी, क्योंकि इन्होंने चप्पल ही नहीं उतारी थी। वेल, फिर दीदी ने बताया कि पीछे से देखो अपने भाई को, बिल्कुल अजीब लग रहा है। तो हमने देखा तो उसका सर दिख रहा था। वैसे आप बताना COMMENTS में, बचपन में तो भाई बहन दोनों मिलके साड़ी पहनते हैं, लेकिन बड़े होके भाई कहाँ पहनते हैं आज के ज़माने में। लेकिन मेरे भाई ने पहनी साड़ी और सब बहुत ज़्यादा हंस रहे थे। फिर बारी आई डांस करने की, तो देखो कैसे पागलों की तरह ये लोग डांस भी कर रहे हैं। मैंने ब्लैक कलर का गाउन पहना था क्योंकि ये पार्टी वाली वीडियो बन रही थी, और यहाँ पर क्या हो रहा था मुझे भी समझ नहीं आ रहा था, मेरी भी समझ के बाहर ही था। लेकिन साड़ी इनकी उतर रही थी क्योंकि हमें साड़ी पहनानी किसी को भी नहीं आती है। वेल, ये हो गया था हमारा साड़ी वाला चैलेंज जो कि बहुत ही अच्छा था और बहुत ही अच्छे से हुआ। मुझे उम्मीद भी नहीं थी कि ये लोग साड़ी पहनेंगे और इतनी देर तक रहेंगे। वेल, इन्होंने साड़ी भी पहनी, काफ़ी देर तक रहे भी, और मैंने इनकी जेब से पाँच सौ पाँच सौ रुपये वापस भी ले लिया और ये बोल दिया कि तुम बहन के लिए इतना नहीं कर सकते हो क्या। तो बस अब बारी आई साड़ी उतारने की, तो वो भी बड़ा डिफिकल्ट सा टास्क था क्योंकि इसके ब्लाउज नहीं उतर रहा था, उसका तो ईजिली उतर गया था। लेकिन भाई देखो इनको बाल सेट करने के लगी थी कहीं बाल ना खराब हो गए हों। वैसे साड़ी पहनाने का चैलेंज आपने बहुत अच्छा दिया, अब नेक्स्ट क्या चैलेंज देने वाले हो वो COMMENTS में ज़रूर बताना। बाय बाय, मिलते हैं शाम को छः बजे एक नई वीडियो के साथ। Love you all.